फ्रेंड्स, constipation एक ऐसी कंडीशन है जिसमें अगर आप एक वीक में तीन से कम बार मोशन पास करें, यानी कि having less than three bowel movements per week along with dry hard lumpy stool, जिसमें कि बहुत डिफ़िकल्टी से आप स्टूल को पास करें, आपको पेन हो या एक स्ट्रेन करने की ज़रूरत पड़े, या फिर एक ऐसी feeling of being blocked up down down there, अगर आपको ये फीलिंग आए तो इसको constipation कहा जाता है। इसके साथ इसमें आपको क्रैम्प्स भी आ सकते हैं, ब्लोटेड हो रह सकते हो, नोजिया जैसी फीलिंग भी आ सकती है और कभी-कभी रेक्टम में एक अजीब सी ऐंठन जैसी भी हो सकती है। तो फ्रेंड्स, जो रोम क्राइटेरिया है वो ये कहता है कि अगर आपको constipation के सिम्टम्स कम से कम छः महीने से चल रहे हैं और आखिरी के तीन महीनों में आपको जो मैं कारण आपको गिनाने जा रहा हूँ उसमें से कोई भी दो कारण अगर प्रेजेंट हैं तो ये constipation की डेफिनेशन में ज़रूर आएगा। तो इसमें अगर 25% ऑफ the times defecation के अगर आपका जो स्टूल है वो लंपी है या हार्ड है, अगर आपको 25% of the times of defecations strain करना पड़ता है, जोर लगाना पड़ता है, अगर आपको 25% of the times of defecation एक सेंसेशन ऑफ इनकम्प्लीट इवैक्यूएशन आता है कि और स्टूल पास कर कर सकते हैं, या अगर आपको 25% of the times of defecation एक सेंस ऑफ ब्लॉकेज या ऑब्स्ट्रक्शन जैसी फीलिंग आती है, या फिर आपको 25% of the times of defecation आपको अपनी फिंगर डालनी पड़ती है या कोई मैनुअल मैनिपुलेशन करके स्टूल निकालना पड़ता है। और आखिरी का जो छठवां पॉइंट है वो ये है कि अगर आप एक वीक में तीन बार से कम स्टूल पास करते हैं without the use of laxative. तो इन छह कारणों में से अगर कोई भी दो कारण भी अगर आपके पास हैं तो ये constipation की डेफिनेशन में आता है। अब constipation दो तरह से हो सकता है, एक तो प्राइमरी या इडियोपैथिक जिसका कोई कारण नहीं है, और ये जो प्राइमरी constipation होता है ये भी तीन पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं, एक तो नॉर्मल ट्रांजिट, एक स्लो ट्रांजिट और एक पेल्विक फ्लोर डिसफंक्शन। यानी कि जो नॉर्मल ट्रांजिट है उसमें जो खाने का जो स्टूल की जो स्पीड है इंटेस्टाइन में वो नॉर्मल हो, स्लो में वो स्लो हो, और पेल्विक फ्लोर डिसफंक्शन में नीचे की जो मसल्स हैं जोर लगाने वाली वो मसल्स में कुछ कमी आ गई हो, तो ये जो है ये ये प्राइमरी में चले जाते हैं। सेकेंडरी constipation उसको कहते हैं जिसके पीछे कोई ना कोई कारण हो, राइट, उसको सेकेंडरी constipation कहा जाता है। तो दोस्तों, ये जो constipation की समस्या है ये काफ़ी है कि लोग people they suffer in silence, कुछ कुछ मेडिकेशंस लेते रहते हैं, ओवर द काउंटर सर्च करके ले लिया, ये कर लिया। कुछ लोग laxative अब्यूज़ करने लगते हैं, ये बहुत ही गलत चीज़ है। अगर आपने laxative अब्यूज़ करना शुरू कर दिया तो आप डिपेंडेंट हो जाते हैं। तो मेरा ये मानना है कि constipation का सही मैनेजमेंट अगर हो जाए, सही हम गाइडलाइंस और रिकमेंडेशंस को फॉलो करें तो अधिकांश केसेस में मैनेज किया जा सकता है। तो अगर आप इसके अपन कॉजेज़ की बात करें तो जैसा मैंने कहा पहली चीज़ जो है वो है डाइटरी या लाइफस्टाइल, जिसमें अगर आप जंक फूड खाते हैं, प्रोसेस्ड फूड खाते हैं, आपका फाइबर इंटेक कम है, फीमेल्स में 25 ग्राम से कम और मेल्स में 38 ग्राम से कम फाइबर constipation करा सकता है। डिहाइड्रेशन, पानी नहीं पीना, इनएक्टिव लाइफस्टाइल, बैठे रहना, एक्सरसाइज ना करना, ये सब constipation करा सकता है, करेक्ट। दूसरा इंपॉर्टेंट कारण हो सकता है कोई भी ऑर्गेनिक, यानी कि अगर आपको कैंसर या आंतों में किसी तरह का इन्फेक्शन या किसी तरह की narrowing, TB, inflammatory bowel disease, ये भी constipation करा सकता है। तीसरी कैटेगरी में आते हैं कोई एंडो एंडोक्राइन या मेटाबॉलिक प्रॉब्लम्स, जैसे डायबिटीज़ है, हाइपोथायरॉयडिज्म है, इसके अलावा रीनल फेलियर वगैरह जो होता है जिन लोगों में, या फिर प्रेगनेंसी एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉज है जिसमें constipation हो सकता है सेकेंडरी। तीसरी कैटेगरी में न्यूरोलॉजिकल कॉजेज आते हैं, जैसे स्पाइनल कॉर्ड इंजरी है, पार्किंसंस डिसीज़ है, जिन लोगों को लकवा है या पैरापैरेसिस है, ऑटोनॉमिक न्यूरोपैथी है। इसके अलावा डायबिटीज़ में एक स्यूडो ऑब्स्ट्रक्शन की भी एक कंप्लेंट मिलती है जिसमें आंतों की चाल कम हो जाती है, हवा भर जाती है, तो उसमें भी constipation मिल सकता है। इसके अलावा अगला जो कॉज है वो मायोजेनिक बोलते हैं, मसल्स से रिलेटेड कई बीमारियां हैं, जैसे स्क्लेरोडर्मा है, अमाइलॉइडोसिस है, इन सब चीज़ों में भी मिल सकती है। और इसके अलावा जो और कॉजेज़ में जैसे आपके एनल Fissure हैं, hemorrhoides हैं, एनल स्ट्रक्चर है, प्रोक्टाइटिस है, नीचे का इन्फेक्शन, उसमें भी देखने को मिल सकती है। साथ ही एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉज है constipation का, वो है ड्रग्स का लेना। ओपिएट्स हैं, एंटी हाइपरटेंसिव दवाइयाँ हैं, एंटी डिप्रेसेंट्स हैं, एंटी एपिलेप्टिक दवाइयाँ हैं, ऐसी बहुत सारी दवाइयाँ constipation करा सकती हैं। और आपको जान के हैरानी होगी कि अगर आप स्मोकर हैं तो भी स्मोकिंग छोड़ देने से constipation होता है। इसीलिए लोग कहते हैं कि जब तक हम स्मोक ना कर लें या सुट्टा नहीं मार लें तब तक हमें स्टूल पास नहीं होता। तो ये सच है, क्योंकि जो केमिकल है निकोटिन जो एक्ट करता है वो उसकी एब्सेंस में constipation हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें constipation के कारण हो सकते हैं। तो मेजॉरिटी है डाइटरी लाइफस्टाइल प्रॉब्लम्स, प्रेगनेंसी या ओल्ड एज, और बाकी ये जो बीमारियां मैंने आपको गिनाई वो भी। तो इसमें करें क्या? तो देखिए, सबसे पहले तो अगर आप अपनी डाइट लाइफस्टाइल सुधार लेते हैं, फाइबर का इंटेक बढ़ा देते हैं, ये सारी चीज़ें अगर आप कर लेते हैं, एक्सरसाइज वगैरह करते हैं, योग वगैरह करते हैं, तो constipation कंट्रोल हो जाना चाहिए, ठीक है। अगर इसके बावजूद अगर आपका constipation बरकरार है या बढ़ रहा है तो उस केस में फिर आपके कुछ ना कुछ टेस्ट होने चाहिए, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट एक कोलोनोस्कोपी है। तो ये याद रखें कि constipation के साथ अगर कुछ अलार्मिंग फीचर्स हों, जैसे वेट लॉस, नंबर दो blood in stools, number तीन एनीमिया का होना, नंबर चार आपकी जो बावल हैबिट्स हैं उसमें कोई सडनली कोई चेंज आ गया, स्पेशली अगर आप पचास के ऊपर हैं तो, साथ में क्रैम्प्स या पेट में दर्द होना, या आपकी फैमिली में कोलोन कैंसर की हिस्ट्री होना या इन्फ्लेमेटरी बावल डिसीज़ की हिस्ट्री होना, अगर constipation के साथ ये सब चीज़ें भी हैं तो फिर आपको तुरंत अपना एक इन्वेस्टिगेशन करा लेना चाहिए, जिसमें कोलोनोस्कोपी में वो एक ट्यूब डाल के पूरा चेक कर लेंगे। हो सकता है कि वो आपका कुछ स्कैन जैसे सीटी या एमआरआई कराएं, आपकी ट्रांजिट स्टडी कराएं या आपकी बायोप्सी कराएं, ये सारे जो है वो आपके डॉक्टर्स डिसाइड कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं फाइबर्स के बारे में। तो जो डाइटरी फाइबर्स हैं वो स्टूल बल्किंग एजेंट्स होते हैं, जैसे वीट ब्रांड वगैरह है, साइलियम है, हस्क है, मिथाइल सेल्यूलोज है। जब आप इनको खाते हो, आइडियली आईसीएमआर के हिसाब से 40 ग्राम से ज़्यादा पर डे लेना चाहिए, तो ये पानी को अंदर आंतों में खींच लेगा और स्टूल का एक बल्क बना लेगा। बस डाउन साइड ये है कि इसमें आपको थोड़ा फ्लैट फ्लैटुलेंस और डिस्पेप्सिया वगैरह हो सकता है। तो ये जो फाइबर्स होते हैं इनकी भी कैटेगरीज होती हैं, सॉल्यूबल या इनसॉल्यूबल। अगर इनसॉल्यूबल फाइबर्स वो होते हैं जो घुलते नहीं हैं, जैसा कि नाम से मालूम पड़ता है, तो ये आपके अंदर जब आप इन्हें लेते हैं तो ये काफ़ी सारा बल्क बना लेते हैं इनसॉल्यूबल होने के कारण, और उसके कारण ये laxative का काम करते हैं। तो जैसे इसबगोल वगैरह है तो वो इन्हीं चीज़ों में आएगा। फाइबर सॉल्यूबल भी हो सकता है। सॉल्यूबल फाइबर्स वो होते हैं जो पूरी तरह से घुल जाते हैं और ये फर्मेंट भी हो सकते हैं, ये नॉन फर्मेंटिंग वैरायटी भी हो सकती है, कई तरह से हो सकते हैं। और इन्हीं में से जो जिनको आपका इंटेस्टाइन का बैक्टीरिया यूज़ करता है उसको प्रोबायोटिक कहते हैं। तो आ, मेरे ख्याल से आपको जो फ़र्क है वो समझ में आ गया होगा सॉल्यूबल और इनसॉल्यूबल फाइबर्स का। तो फाइबर्स का अगर हम लोग इंटेक ज़्यादा लें तो ये हमारे लिए डेफिनेटली फ़ायदा हो सकता है, थोड़ी बहुत ब्लोटिंग वगैरह फाइबर करा सकता है। लेकिन आजकल प्रोबायोटिक का काफ़ी ज़माना है, ट्रेंड है, लोग अवेयर हैं इस चीज़ से, तो वो भी आपको लेना चाहिए। मैं अपने किसी अगले वीडियो में पूरी एक लिस्ट बना के आपको दूंगा कि किस तरह से हम प्रोबायोटिक और प्रीबायोटिक में डिफरेंस क्या है, वो अगली बार बात करेंगे। इसके अलावा जो दूसरे तरह के laxative है, जैसे ओस्मोटिक laxative, जैसे लैक्टुलोज है, पॉलीथिलीन ग्लाइकॉल है, ये मिल्क ऑफ मैग्नीशियम है, ये से जो सारे जो होते हैं वो ओस्मोटिक लैक्सेटिव्स में आते हैं। फिर एक वैरायटी होती है स्टिमुलेंट laxative, जैसे कैस्टर ऑयल वगैरह, तो ये आंतों में इरिटेशन करते हैं और जिसके कारण लोगों को पेन या क्रैम्प्स भी आ सकते हैं। तो ये यूजुअली हैबिट फॉर्मिंग भी होते हैं, इनको यूज़ नहीं करना चाहिए। तो अगर मैं constipation के मैनेजमेंट को समराइज़ करूं तो सबसे पहली चीज़, अगर हमें constipation है तो हम अपनी डाइट में फाइबर का इंटेक कम से कम 40 ग्राम्स रखें। हम पढ़ें, आजकल हर चीज़ उपलब्ध है गूगल पे, आप देख लें कि इसमें फाइबर का कंटेंट कितना है, और साथ में अगर आप एडिशनल फाइबर भी लेते हैं जो मिनिमम 40 ग्राम्स होना चाहिए। इसके अलावा एक्टिविटी, कुछ योगा हेल्प करता है, कुछ खास तरह के आसन हैं। अगर आप रनिंग करते हैं, एक्टिविटी करते हैं, खासकर जो ओल्ड पीपल हैं उनका वैसे भी कॉन्स्टिपेटेड होते हैं, तो उनको भी ये सब चीज़ें थोड़ा वॉकिंग वगैरह करना चाहिए। इसके अलावा प्रोसेस्ड फूड की में कमी लाएं, प्रोसेस्ड फूड ना लें, और पानी का इंटेक का ध्यान रखें, और माइल्ड laxative वगैरह अगर आप ले लेते हैं तो constipation इससे आपका काफ़ी हद तक इम्प्रूव कर सकता है। साथ ही जो अपना मोशन जाने का जो टाइम है उसको फिक्स करके रखिए, एक ही खास टाइम पे ही जाना है। और कभी-कभी ट्रैवलिंग में हमारा जब पूरा दिन का स्केड्यूल बिगड़ जाता है तो उस केस में भी constipation हो सकता है। तो हमारा जो दिनचर्या है वो हमें बिल्कुल अपने हिसाब से, टाइम टेबल के हिसाब से अगर हम चलेंगे तो हम constipation से बच सकते हैं। लेकिन अगर हमें constipation परसिस्ट कर रहा है ये सब करने के बाद भी, तो फिर जो हमारी अप्रोच है वो ये है कि सबसे पहले हमें we have to exclude other pathologies, और कोई बीमारी तो नहीं है उसको हमें एक्सक्लूड करना चाहिए। ये आ, सबसे पहले डाइटरी लाइफस्टाइल मैनेजमेंट एडजस्टमेंट्स करें, उसके बाद ओस्मोटिक लैक्सेटिव्स ले सकते हैं, स्टूल सॉफ्टनर ले सकते हैं या बल्क फॉर्मिंग एजेंट्स ले सकते हैं। ये कोई कंसेंसस नहीं है कि इसमें कौन सा किस ऑर्डर में लेना है, आपको जो ठीक लगे। बस ये है कि स्टिमुलेंट laxative लास्ट रिसोर्ट होना चाहिए, सपोजिटरी या enema भी लगा से लगाया जा सकता है, लेकिन ये फिर मेडिकल सुपरविजन में ही होना चाहिए। और कुछ फार्माकोथेरेपी, कुछ मेडिसिन आती हैं जो आपका गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट आपको प्रिस्क्राइब कर सकता है। इसके अलावा कुछ इन्वेस्टिगेशन जैसे मैंने डिस्कस किया था कि कोलोनोस्कोपी या फिर सी टी या एम आर आई की जो जांच है वो कर कराई जा सकती है, जिसमें कि दूसरी बीमारियों को हम एक्सक्लूड कर सकते हैं। एक और चीज़ होती है कोलोनिक इनर्शिया, मतलब आंतों की जब चाल कम हो जाती है तो उसमें भी, तो उसके उस केस में ट्रा, ट्रांजिट स्टडीज़ जो होती हैं जिसमें कि खाने में कुछ ट्रेसर्स मिला के रेडियो एक्टिव और फिर उसको वो लोग चेक कर लेते हैं कि कितने घंटे में वो आंत के किस पार्ट में पहुंचा, तो उससे वो एक डायग्नोसिस बना सकते हैं। और फाइनली लास्ट रिसॉर्ट जो होता है वो फिर सर्जिकल इंटरवेंशन होता है, लेकिन वो बहुत ही आगे की चीज़ है और अधिकांश केसेस में ऐसा ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये constipation का जो वीडियो है ये पसंद आया होगा। साथ ही एक चार्ट जिसे ब्रिस्टल चार्ट बोलते हैं, वो काफ़ी अच्छा चार्ट मुझे लगा, तो आप उसको अभी यहाँ पे देख सकते हैं स्क्रीन पे। ये जो चार्ट है ये स्टूल की अपीयरेंस एक साइड में बनी हुई है और दूसरी साइड में ये बताया गया है कि ये किस तरह का स्टूल नॉर्मल होना चाहिए और कौन सा स्टूल जो constipation की तरफ इशारा करता है। तो एक बार आप इसको ज़रूर देख लीजिएगा, ये काफ़ी पेशेंट फ्रेंडली चार्ट है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप अपने constipation से मुक्ति पाएंगे अगर आप कुछ रूल्स को फॉलो करें, और अगर constipation परसिस्ट करता है तो फिर एक मेडिकल अपॉइंटमेंट लें और गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट से मिलें या फिर अपने सर्जन से मिलें। ये कलेक्टिव अप्रोच रहनी चाहिए इसके ट्रीटमेंट में, and I am very sure that uh, you will be able to handle uh, this problem uh, by doing some adjustments in your uh, routine and uh, in your food mainly, right? तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये अच्छा लगा होगा आज का डिस्कशन, और मैं जल्दी आपसे दोबारा मिलता हूँ। Okay, bye.